चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम किस प्रकार Wi-Fi नेटवर्क को विदाउट एनी पासवर्ड कनेक्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन से। यानी कि अगर आपके पास जो है Wi-Fi नेटवर्क है घर पे किसी के भी और वहाँ पर जो है अगर आपको पासवर्ड पता नहीं है तो क्या ऐसा है कि जिससे आप अपने Wi-Fi को जो है कनेक्ट कर सकते हो। कहीं भी अगर आप जा रहे हो और वहाँ पर Wi-Fi अवेलेबल है तो Wi-Fi अगर अवेलेबल है तो वहाँ पर आप उस Wi-Fi से अपने फ़ोन को कैसे कनेक्ट कर पाओगे विदाउट एनी पासवर्ड, वो आज की इस वीडियो में हमने बताया है। तो आपको इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करना है। वीडियो में अगर आप एंटर हुए हो तो लाइक करके जाना है। आपके अगर कुछ सुझाव हो हमारे चैनल के लिए, कुछ वीडियोस अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Telegram WhatsApp group about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाया गया तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने के लिए मैं बेसिकली दो फ़ोन का यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर M fifty three five G जिसमें कोई भी Wi-Fi कनेक्टेड नहीं है, और दूसरा फ़ोन है Redmi Note 7 Pro जिसमें Wi-Fi कनेक्टेड है। तो अभी मैं आपको वन बाय वन पहले डिवाइसेस बताऊंगा किस में Wi-Fi कनेक्टेड है और किस में Wi-Fi कनेक्टेड नहीं है। तो मेरे हाथ में ये सैमसंग का फ़ोन है, ये देखिए,
Screen off. Device unlocked. 6:03 a.m. One UI home. Settings.
ठीक है, ये सैमसंग का फ़ोन है, देखिए इसमें कोई Wi-Fi कनेक्टेड नहीं है, ये देखिए,
System UI. Battery 100%. Phone 2 bars. Volt. Image. Phone 2 bars. LTE. I, volt. Image. 6:03 a.m.
ठीक है, इसमें कोई भी Wi-Fi कनेक्टेड नहीं है। लेकिन अब मेरा Redmi Note 7 Pro है, ये देखिए,
Battery charging 69%.
जिसमें अभी फ़िलहाल रिकॉर्डिंग हो रही है, जिसमें मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। इसमें देखिए यहाँ पर,
Wi-Fi signal full. 604.
ठीक है,
604 a.m. Volt. Image.
यहाँ पर Wi-Fi सिग्नल फुल बता रहे हैं, देखिए
Bluetooth. Wi-Fi signal full.
Wi-Fi signal full. तो आ, सबसे पहले हम लोग Redmi Note 7 Pro की सेटिंग में चलेंगे
Settings. Window. Settings. Settings.
और यहाँ पर Wi-Fi में चलेंगे।
Wi-Fi. Redmi K5. Wi-Fi. Back button.
अब यहाँ पर देखते हैं कौन सा नेटवर्क कनेक्टेड है।
Redmi K50i connected. Wi-Fi signal full.com secure network. Redmi K50i connected. Wi-Fi signal full.com secure network.
ठीक है, ये Redmi K50i से ये फ़ोन Wi-Fi से हमारा कनेक्ट है। अब मुझे सैमसंग को भी कनेक्ट करना है लेकिन विदाउट एनी पासवर्ड, वो मैं कैसे करूँगा वो हम देखेंगे। तो हम सैमसंग के फ़ोन में अब चलेंगे सेटिंग में,
One UI home. Settings.
सेटिंग खोलेंगे सैमसंग के फ़ोन में।
Settings. Search settings button.
अब यहाँ पर हम Wi-Fi में चलेंगे।
Connections. Wi. Connections. Bluetooth.
Wi-Fi calling. On. Wi-Fi. Wi-Fi.
Wi-Fi में चलेंगे।
Wi-Fi. Navigate up.
अब यहाँ पर देखिए Redmi K fifty I secure network बताएगा, लेकिन कनेक्टेड नहीं बताएगा। देखिए
Add network. Redmi K50i.
Redmi K fifty I
Available. Redmi K50i.
available network में बता रहा है। अब हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो पासवर्ड मांगेगा, देखिए,
Showing password keyboard. Redmi K50i. Editing. Password. Enter password. Edit box.
ठीक है, तो ये पासवर्ड मांग रहा है। <clears throat> अब ये Redmi K50i जो फ़ोन है हमारा, जो नया फ़ोन है, उसमें सिर्फ हमने Wi-Fi अपना हॉटस्पॉट ऑन करके रखा हुआ है। अगर आपके घर में Wi-Fi का रूटर है या फिर कुछ भी है तो आपको बस एक डिवाइस चाहिए जो उस रूटर से कनेक्टेड है, एक डिवाइस आपको चाहिए होगा विदाउट एनी पासवर्ड, आपको अगर Wi-Fi कनेक्ट करना हो तो। जैसे मेरे पास अभी ये Redmi K50i से कनेक्टेड Note 7 Pro है। अब यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है मुझे, ये देखिए,
Not checked. Show. Editing. Password. Enter password.
तो मुझे बिना पासवर्ड के इस फ़ोन को कनेक्ट करना है सैमसंग को।
Edit box. Keyboard hidden.
तो मैं कनेक्ट कैसे करूँगा, यहाँ पर देखिए
Wi-Fi. More options. Button. QR scanner. Button.
QR code scanner का यहाँ पर मुझे बटन मिल रहा है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा।
QR mode. QR scanner. Find the QR code.
ठीक है, फाइंड अ QR code मेरे पास यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पर Note 7 Pro में हम लोग चलेंगे।
Wi-Fi checked. Checkbox.
देखिए Note 7 Pro,
List. Wi-Fi assistant. Redmi available network. Redmi K50i connected. Wi-Fi signal full. Comma secure. Redmi K50i connected. Wi-Fi signal full. Comma secure network.
ये Note 7 Pro है, कनेक्टेड है, इस पर हम क्लिक करेंगे। Redmi K50i जो नाम बता रहा है कनेक्टेड, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए क्या बोलता है,
Share Wi-Fi network. To share, scan the QR code above.
देखिए share WiFi network, scan the QR code above. अब हम, अ, सिंपल स्कैन करेंगे, अपना सैमसंग का फ़ोन है वो Redmi के सामने लेकर आएंगे और स्कैन करेंगे, कोशिश करते हैं।
Flashlight off button. QR code scanned.
देखिए
Wi-Fi. QR scanner button.
इसने अनाउंस कर दिया QR code scan. अब देखिए यहाँ पर हम सैमसंग के फ़ोन में दिखा रहे हैं आपको।
Redmi K50i connected.
देखिए सैमसंग के फ़ोन में Redmi K50i connected हो चुका है।
Redmi K50i connected.
ये देखिए बाहर आएंगे हम
Settings. Settings.
Without any password, हमारा जो Wi-Fi ये कनेक्टेड हो गया।
One UI home. Settings.
ये देखिए
System UI. Battery 100%.
आगे स्वाइप करेंगे,
Phone 2 bars. Wi-Fi image.
देखिए Wi-Fi,
Phone 3 bars. Volt image. Wi-Fi signal full.
Wi-Fi signal full.
607 AM. Battery 100%. One UI home. Apps.
देखिए तो ये सैमसंग का फ़ोन है और ये भी Wi-Fi से कनेक्ट हो गया है। तो विदाउट एनी पासवर्ड हमने अपने फ़ोन को जो है, अ, Wi-Fi से कनेक्ट कर लिया। अब हम ब्रीफ में आपको कॉन्सेप्ट एक बार फिर से समझाते हैं कि कॉन्सेप्ट क्या है। ये Note 7 Pro से भी हमारा
Wi-Fi. Redmi K50i connected. Wi-Fi signal full. Comma secure network.
कनेक्टेड है।
Redmi K50i. Additional settings. 4 minutes.
Stop recording. Image.
अब आपको भी अगर इस प्रकार करना हो तो सिंपल है, अगर आपके घर में या अगल में बगल में कहीं भी Wi-Fi नेटवर्क हो तो उस Wi-Fi से कनेक्ट किया गया एक डिवाइस आपको चाहिए और सिंपल उस नेटवर्क पे क्लिक करके आपको जो है QR code स्कैन कर लेना है बस। या फिर आप कहीं जाते हो, किसी के भी यहाँ जाते हो, वहाँ पर Wi-Fi है और अगर पासवर्ड पता नहीं होता है तो उस Wi-Fi से कनेक्ट किया हुआ डिवाइस आपको लेना है और सिंपल ये QR code स्कैन कर लेना है, जो कि काफ़ी सिंपल है, बड़ी आसानी से कर सकते हो। मैंने भी आपको करके दिखाया कैसे करना है। आपको बस एक हाथ में ये फ़ोन पकड़ना है और उस फ़ोन के ऊपर ये वाला फ़ोन पकड़ना है जिसमें आपको स्कैन करना है। सामने सामने आपको दोनों भी जो है कैमरा और स्क्रीन रख देनी है, मतलब जो QR code स्कैन है वो इस जिस फ़ोन में Wi-Fi कनेक्ट करना है उस फ़ोन के कैमरा के सामने लेकर आना है। सिंपल, बड़ी आसानी से जो है वो कनेक्ट हो जाता है। तो इस तरह से आप विदाउट एनी पासवर्ड जो है Wi-Fi को कनेक्ट कर सकते हो किसी भी जो है Wi-Fi के साथ। बस आपके साथ आपके पास जो है जो भी Wi-Fi नेटवर्क आपके उस डिवाइस में कनेक्टेड करना, आपको कनेक्ट करना है, उससे कनेक्टेड एक डिवाइस आपको चाहिए तो आप बड़ी आसानी से जो है कनेक्ट कर पाओगे और विदाउट एनी पासवर्ड काफ़ी कम टाइम में। जैसे आपने देखा स्कैन कर लिया और वो कनेक्ट हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आप सभी को जो है ये वीडियो शेयर करोगे, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करोगे, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करोगे। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।